राजीव, सबसे पहले मैं शुरुआत आपसे ही करूँगा क्योंकि आप शायरी का बहुत शौक रखते हैं, तो औकात का वर्ड जो आया है वो शायरी में बहुत यूज होता है। तो एक शायरी से मैं शुरुआत करने जा रहा हूँ कि दिलों से मैं नफरत मिटाए जा रहा हूँ, मोहब्बत की औकात बताए जा रहा हूँ, लेकिन गुजरात के चुनावी जंग में ये जो तेरी औकात मेरी औकात का खेल हो रहा है, इसमें कितनी नफरत, कितनी मोहब्बत और किसको कितना नफा नुकसान।
आपने शेर से शुरुआत की है रवि, तो मैं भी एक शेर ही पढ़ दे रहा हूँ कि रंज की जब गुफ्तगू होने लगी, तुम से तू, आप से तुम, तुम से तू, तुम से तू होने लगी। तो अभी जो रंज है इस वक्त, तो आप से तुम पे आ गए, तुम से तू पे आ जाएँगे। आ, ये राजनीति का ऐसा चुनावी जो शोर अखाड़ा होता है, उसमें एक दूसरे को अब पटखनी देने के लिए ये सारे तीर आजमाए रहते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब गुजरात का चुनाव होता है तो अपनी प्रतिष्ठा को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को गुजरात से जोड़ देते हैं। अगर राजनीतिक विरोध में उनको कोई बात कही जाए तो वो कहेंगे कि छः करोड़ गुजरातियों का अपमान है। जब देश का चुनाव होता है तो इसको BJP के लोग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को राष्ट्र से जोड़ देते हैं। अगर आप प्रधानमंत्री के बारे में कोई बात कहते हैं, इसके मतलब आप राष्ट्र के खिलाफ कोई बात कहते हैं। यानी प्रधानमंत्री के अगर आप विरोधी हैं तो राष्ट्र विरोधी हैं। कई बार इस तरह की बातें भी निकाली जाती हैं और निकाली जाने की कोशिश की जाती है। यानी कि सब अगर गुजरात की बात करना है तो आप प्रधानमंत्री मोदी का राजनीतिक विरोध नहीं कर सकते, कर रहे हैं तो गुजरात का विरोध कर रहे हैं। प्रधानमंत्री यही नैरेटिव सेट करते हैं जब चुनाव होने लगते हैं। अब जहाँ तक ये भाषाई मर्यादा का सवाल है तो आपको मालूम है कि भारतीय जनता पार्टी और उनके शीर्ष नेताओं ने भी किस तरह की चुनाव में बात की है और अभी चुनाव तो बाकी है, अभी चुनाव पूरा बाकी है और अभी देखिए कि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की तरफ से क्या-क्या बात कही जाती है। मैं 2007 के इलेक्शन में था जब Congress अध्यक्ष सोनिया गांधी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मौत का सौदागर कहा था और इन्हीं तीन शब्दों को इन्हीं तीन शब्दों से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2007 का चुनाव जीत लिया अपने को कह कर करके। और आपने देखा जब तीसरी बार उन्होंने चुनाव जीता था 2012 का, तब भी जो स्टेडियम में शपथ ग्रहण हुआ था, तब उन्होंने जब वो भावुक हुए थे, जब उनसे ये आ, ये कहते हुए वो भावुक हुए थे कि लोग उनको भारतीय जनता पार्टी से बड़ा होता हुआ मान लेते हैं, तो पार्टी तो माँ की तरह होती है। और आप पूरा देश देखा था कि वो कैसे भावुक होते हैं। प्रधानमंत्री इस तरह की भावनाओं को, इस तरह की चीज़ों को कनेक्ट करके सामने आते हैं, आ, वो अपनी बात रखते हैं। तमाम बात वो कह रहे हैं कि उनको गाली दी जा रही है, उनको आ, गुजरात में बाहर के लोग आकर गुजरात को बदनाम कर रहे हैं, ये बातें वो कह रहे हैं। लेकिन जब बिहार का चुनाव होता है तो प्रधानमंत्री डीएनए के डीएनए ही खराब है, इस तरह के शब्द प्रधानमंत्री भी इस्तेमाल करते रहे। लाल रंग खराब है, यूपी के चुनाव के समय लाल रंग से होशियार रहिएगा, ये भी प्रधानमंत्री ने अपने विरोधी दलों के साथ कहा। ये एक पक्ष है। दूसरी बात यह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर हमला करके जो गुजरात का चुनावी रण जीतना चाहेगा वो उसके लिए ये असंभव बात है कि आप गुजरात का चुनाव प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर हमला करके जीत जाएं। आप भारतीय जनता पार्टी पर हमला करके जीत सकते हैं, आप भूपेंद्र पटेल पर हमला करके जीत सकते हैं, आप 27 साल के शासन पर हमला करके जीत सकते हैं, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अगर आप टारगेट करके गुजरात का चुनाव जीतना चाहेंगे तो मुझे लगता है कि ज़मीनी हकीकत इसके बिल्कुल उलट है, आपको मुंह की खानी पड़ेगी। तो इसलिए प्रधानमंत्री को मालूम है कि यहाँ पर मुख्यमंत्री के चेहरे पर वोट नहीं मिलने वाला। प्रधानमंत्री को मालूम है कि भारतीय जनता पार्टी के क्रियाकलाप या उनकी सरकार का आकलन के नाम पर ये वोट नहीं मिलने वाला। ये वोट नरेंद्र मोदी के नाम पर भारतीय जनता पार्टी को इस चुनाव में इस चुनाव में पीछे भी मिला है। और इस चुनाव में सबसे बड़ी बात क्या है कि 2022 में पहली बार उन्नीस सौ बासठ में गुजरात के बनने के बाद पिछले 60 सालों में ये पहला इलेक्शन है जब ट्रायंगुलर फाइट की बात कही जा रही है, जब जब तीसरी पार्टी अपना दम ठोक रही है। लेकिन इस तीसरी पार्टी के आने के बाद सबसे बड़ा सवाल यह है कि एक और पाँच तारीख को जो चुनाव होगा वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी BJP विरोधी वोटों में बंटवारे का चुनाव होगा या वोटों में एकजुटता का चुनाव होगा, और आम आदमी पार्टी क्या Congress पार्टी के वोटों का नुकसान या सेधमारी ज्यादा कर रही है या भारतीय जनता पार्टी के वोटों में भी सेधमारी कर रही है। और इस दृष्टि से जमीनी हकीकत यही है कि जो कुछ अभी दिखाई दे रहा है उसमें वोटों का बिखराव ज्यादा दिखाई दे रहा है और भारतीय जनता पार्टी भी कोशिश अपनी तरफ से यही कर रही है।
जी।
और केजरीवाल की पार्टी को भी कम भला बुरा नहीं कहा जा रहा है। Congress पार्टी पर हमला होता ही रहा है। Rahul Gandhi ने कल आके एक नया तीर छोड़ दिया। उन्होंने कहा कि आदिवासियों का पहला हक राज्य की संपदा पर या राज्य के संसाधनों पर है और राज आदिवासियों को भारतीय जनता पार्टी वाले वनवासी कहते हैं और इसलिए उनका और आदिवासी बेल्ट सौराष्ट्र इलाके में जहां मैं हूं इस वक्त द्वारका में, द्वारिका, सोमनाथ, जामनगर, राजकोट, ये जो इलाका, अमरेली, सुरेंद्र नगर, ये जो सौराष्ट्र का इलाका है, भारतीय जनता पार्टी को पिछली बार यहाँ बहुत चुनौतियां झेलनी पड़ी थी। पाटीदार आंदोलन की वजह से अच्छा खासा नुकसान हुआ था, लेकिन वो नुकसान और वो एंटी इनकम्बेंसी 2022 के चुनाव में सौराष्ट्र इलाके में देखी नहीं जा रही है। प्रधानमंत्री ने भी अपनी चुनावी अभियान का श्री गणेश इधर ही से किया था और भारतीय जनता पार्टी के जो माफ कीजिए देश के गृह मंत्री अमित शाह ने भी इसी इलाके में जहां मैं हूं, कल वो खुद खंभालिया में थे जहां आम आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार चुनाव लड़ रहे हैं। तो इस इलाके में भारतीय जनता पार्टी पिछले नुकसान की भरपाई के लिए लगी है, जबकि Arvind kejriwal अपनी जमीन यहीं खोज रहे हैं और ये Congress की उर्वरक जमीन पहले से रही है।
ठीक है, ठीक है।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.